नमस्कार साथियों डॉक्टर उमंग खन्ना उम्योपेथी क्लीनिक के इस प्रोग्राम में आपका स्वागत है साथियों, आज हम आपको बताएंगे ब्लैक हेट्स यानि कि जो मुहासे होते हैं और जिनमें कि फिर बैक्टिरिया जमा होके और और ऑक्सीजन से रियक्शन करके उसमें ब्लैकनेस आ जाती है चेरे पे जो आपके ब्लैक हेट्स होते हैं उसको दूर करने का एक रुपए का कारगर नुस्का यहान उसके हम बताते रहेंगे आपको क्योंकि हमारी इच्छा यह है कि आपका जो मेहनत का पैसा यह नजाया हो और आप भी हमको इस वीडियो के माद्यम से जान जाएं और यहाँ जो नुस्का है साथियों कही पर मैंने कभी किसी मैकजीन में पढ़ा था जो अपनी बालीवुट की अपने हिंदुस्तान की ड्रीम गल है वहाँ भी इस नुस्के को करती है कभी मैंने एक आर्टिकल कभी पढ़ा था लेकिन अभी जब थोड़ा सा और पढ़ा था जब यहन उसका दोबारा हमारे आया तो वो पात हमें ध्यान में आ गई तो ऐसे ऐसी शक्सियत हैं जिनकी इसकिन इत्ती अच्छी रही एक उम्र तक अच्छी रही और आज भी अच्छी है तो ऐसे ऐसी शक्सियतों जो करती हैं जो उनका सफल फार्मूला है अगर उसको हम भी कर लें तो कोई बुरा ही नहीं है तो हम आपको लेकर आएं वही फार्मूला एक ऐसा फार्मूला जिसके लिए इस देश के एक बड़े नेता किसी के लिए वेंग्यात्मक बात कहने से भी रहा नहीं गिया एक गलत बात कहने से भी नहीं रहा गया था ऐसा नुस्का है लेकिन यह नुस्का है और आपकी स्किन को फ्लॉलेस बनाने का आपके black heads को एक रुपई के खर्चे के अंदर खतम कर देने का बहुती अचोप नुस्खा है तो चलते हैं साथियों आपको बताते हैं यहाँ नुस्खा वहाँ नुस्खा जो आप रात में बना लें सुभा रख लें सुभा पांच मिट अपने पे दे दें और इसको आप पंदा दिन कल लें आप देखेंगे कि आपको बिल्कुल सही हो गए ना किसी स्क्रबर की जरूरत है ना आपको किसी करीम की जरूरत है ना आपको किसी लेजर की जरूरत है ना आपको किसी दवा की जरूरत है और ना आपको किसी और की जरूरत है बहुत छोटी सी बात है आपको थोड़ा सा दही लेना है दही में बेसन मिला लेना है बेसन और दही यहनी कर्ड कर्ड और बेसन इन दोनों चीज़ों को बराबर बराबर मात्रा में आपको मिला लेना है और यह आपको जो है चेरे पे लगा लेना है पूरे चेरे पे लगा ल जैसी हो जाएगी, आपका एक एक पोर ओपन हो जाएगा, एक एक पोर में जो आपके ब्लॉक हो रहा है, जो आगे मुहा से भी आपके बनने वाले हैं, वो भी खतम हो जाएंगे, तो आप ये फार्मूला एक बार करें, और आप देखें, कि आपकी स्किन की एंटी एजिंग प्रापर्टी भी बढ़िया होती है, आपकी स्किन में चमक भी आती है, और आपके ब्लैक हेट्स भी खतम होते हैं, एक महिना ये कार करिए, प्रती दिन करिए, और उसके बाद हमको पंदा दिन बाद कमेंट पोर्सन में लिखके बताईए, आपको लाग हुआ की नहीं, ज तमाज में एक अच्छी बात होगी, तमाम फिल्में आप देखते होंगे, पुरानी फिल्में देखते होंगे, और हम लोग क्या तो सब क्या रिवाजी होते हैं, चाहे जिस दर्म के लोगों कि बेसन, हल्दी और इस तरह की चीज़े लगाते हैं, दही लगाते हैं, तो दह देखना तो उसको करके बनता ही है, मैं चाहूंगा थोड़ा सा कष्ट करें, बहुत ज़्यादा कठें नहीं है, एक क्रीम से, डिबिया से क्रीम निकालना, आपके ड्रेसिंग टेबिल कबड के अंदर रखी है, डब शीशा खोलना, आप उस ड्रेसिंग टेबिल के कबड के शीशे की जगा आपने फ्रिज को खोल लीजे, उससे थुड़ा दही और क्रीम एक चीज होते हैं, यहां क्रीम और दही और बेसन दो चीज़े आपको बस निकालनी है, दोनों को मिला लेना है, और दोनों को क्रीम आप पूरे दिन लगाते हैं, आपके चेरे पे क्रीम के कर आपके पोर्स बंद होते हैं, उससे अच्छा आप बंदा दस मिट के लिए पांच मिट के लिए दही बेसन लगा लीजे, और फिर आप देखे कि आपको चेरा कैसे चमकता है, और जो भी हो वो लिखिएगा जरूर, साथियों, बात अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को श साथियों साथ रहने के लिए साथ देने के लिए बहुत बहुत धन्यवार को कुएमपटार को कुएमपटार करेंगें पालब कर दिरमार्च कर दो नहीं है